Hello everyone, welcome back to my channel this side Siddhi. And आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं एंशिएंट साउथ इंडिया के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी तक मैंने आप सभी के साथ ancient india के मैक्सिमम जितने भी टॉपिक आते हैं सबके ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी को करवा चुकी हूँ, शुरू से लेके एंड तक। अगर आप सभी ने उस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को नहीं किया है या वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप ancient india के playlist में जाकर के चेकआउट कर सकते हो, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आज की क्लास में मैं आप सभी को Chola, Chera, Pandya, Chalukya और pallava, जो कि एंशिएंट साउथ इंडिया के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि आप सभी की डिमांड थी कि मैम आप साउथ इंडिया के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आइए, तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ, जो कि यहाँ से आपके एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं या पूछे जा सकते हैं। तो इसी तरीके से मैंने आपको कम्प्लीटली ancient history के सारे टॉपिक पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दिए हैं। इसके अलावा भी एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मैंने सीरीज चलाई थी, वो सब कुछ हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो आपके प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चन हो चुके हैं। अब आप सभी जानते हैं कि आप लोगों के सी यू ई टी बेस्ड जो एंट्रेंस एग्जाम है वो स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। तो चलिए देखते हैं कि आज के क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, और आप सभी से मैं यही कहूँगी कि आप सभी को इसको एक एज अ टेस्ट या एज अ मॉक टेस्ट लेकर के चलना है और मेरे क्वेश्चन रीड करने तक आपको इस सारे क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। आप लोग यहाँ पर अच्छी प्रैक्टिस करोगे तो आप लोगों का आपका स्कोर, आपका रिस्पॉन्स आपके एग्जाम में बहुत अच्छा रहने वाला है। तो चलिए अपनी आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं और Chola, Chera, Pandya, Chalukya और pallava के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, अब हम उसको देखते हैं कि कौन-कौन से एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बार आप सभी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। बहुत ही मेहनत लगती है इन क्वेश्चंस को बनाने में, इनको रखने में कि हाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट कौन-कौन से हैं। आप लोगों को सपोर्ट करना बस एक सेकंड लगना है वीडियो को लाइक करने में, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने जितने भी सोशल मीडिया आप सभी को वहाँ पे शेयर करो। और जो भी मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आया आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे की हिस्ट्री की जितने भी लेक्चर्स आएँ उन सब की अपडेट पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि यहाँ से किस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। Now student, ये रहा आप सभी का पहला क्वेश्चन जिसके अंदर आप सभी से पूछा गया है वैकुंठ पेरुमल मंदिर कहाँ पर है। Where is the Vaikuntha Perumal temple location. आपके ऑप्शन है मंदरा में, कोची में, महाबलीपुरम में या कांचीपुरम में? तो कमेंट करके जल्दी से बताइए, आप लोगों को ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। मेरे क्वेश्चन रीड अप करने तक आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है और आपको वीडियो के एंड में फिर ये बताना है कि आप लोगों का स्कोर कितना रहा, ठीक है, ताकि आप लोगों को प्रैक्टिस हो जाए और आप जहाँ भी जो भी गलतियाँ कर रहे हैं वो आप अपने एग्जाम में करके ना आए। अगर हम बात करते हैं वेंकुट पेरुमल मंदिर जो है वो कहाँ पर है, तो वो आपके है कांचीपुरम में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D है। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर डी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। बाकी आप सभी जानते हैं अगर हम सभी साउथ इंडिया का टॉपिक पढ़ते हैं तो सबसे ज़्यादा फोकस हमारा आर्किटेक्चर टेम्पल पे ही होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा आर्ट और आर्किटेक्चर पे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आगे आगे आने वाली वीडियोस में मैं आप सभी को नेक्स्ट वीडियो जो आपको सभी को देखने को मिलेगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, वो है आपकी विजयनगर की, ठीक है। विजयनगर, बहामनी, इन सब के ऊपर बुद्धिज्म, जैनिज्म, इन सभी से रिलेटेड मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आऊँगी। उसके लिए चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लो अगर आप सभी ने नहीं किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था आपका ऑप्शन नंबर डी। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर डी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो आपका वेंकुट पेरुमल मंदिर कहाँ पे स्थित है, वो है आपके कांचीपुरम में। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने, जिसमें आप सभी से पूछा गया है इनमें से कौन सा विद्वान जो नरसिंह वर्मन प्रथम का दरबारी कवि था उसने दस कुमार चरितम को संस्कृत में लिखा था। आपको बताना है which of the following scholar was the who was the court poet of Narasimha Varman first wrote आपके दक्ष कुमार चरितम इन संस्कृत। तो बहुत इसी क्वेश्चन में आपके बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। आपको एक बात ये याद रखनी है कि आपको नरसिंह वर्मन का वो पहला दरबारी कौन था वो बताना है, जिसने आपकी ये बुक लिखी है दस कुमार चरितम, वो भी किस लैंग्वेज में, संस्कृत लैंग्वेज में। तो ये सिंगल भी पूछ सकता है। आपके ऑप्शन से दांडीन, तोलकापियारी, तिरुवल्लुवर या यज्ञ सातकर्णी। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि वो नरसिंह वर्मन का वो कौन सा कोर्ट पोएट है जिन्होंने ये बुक लिखी थी, वो भी किसमें, आपके संस्कृत भाषा में। अगर हम बात करेंगे नरसिंह वर्मन फर्स्ट जो है उसका जो दरबारी कवि था वो था आपका डांडिन। इट मीन्स ये डांडिन ही है जिन्होंने दस कुमार चरितम की ये किताब लिखी थी, ठीक है। और ये कौन सी लैंग्वेज में, संस्कृत लैंग्वेज में लिखी थी। तो यहाँ से आपके दो क्वेश्चन बनते हैं। इस क्वेश्चन का right answer option number A है, जिन्होंने मेरे ऑप्शन नंबर ए दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि दांडिन जो है वो किसके को किसके कौन से रूलर के कोर्ट पोएट थे, तो आपको ये भी पता होना चाहिए नरसिंह वर्मन प्रथम। तो आपको क्वेश्चन भी बहुत ध्यान से पढ़ना है और आंसर भी, यही क्वेश्चन आपको घुमा करके पूछा जा सकता है। बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो आप लोग नेक्स्ट स्लाइड पे देख सकते हो कि दशकुमार चरितम की रचना जो है दंडिन ने की थी, जो कि गद्य रोमांस के संस्कृत लेखक थे और छठी से सातवीं शताब्दी की कविताओं का ये व्याख्या करते। कौन? आपके दांडिन। इन्होंने कंपोज की थी। आपके जो दोनों हैं भारवी और दांडिन, ये दोनों ही इन्होंने किरात अर्जुनियम और दास कुमार चरितम के लेखक पल्लव दरबार में ये रहते थे। तो ये ऑथर किस चीज़ के हैं, ये दोनों आपको याद रखना है। एक बुक तो हमने ऑलरेडी कर ली, लेकिन आपके एग्जाम में ये भी पूछा सकता है कि किरात अर्जुनियम जो है ये बुक किसके द्वारा लिखी गई थी, तो याद रखना ये भारवी के द्वारा लिखी गई थी और ये आपके पल्लव दरबार के थे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको एक्स्ट्रा पता होना चाहिए। आप लोग चाहो तो इसके बाद जाकर के जहाँ भी आपने अपने टॉपिक्स को लिखा है, नोट्स बनाए है, उसको रिवीजन जाके ज़रूर कीजिएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने, जिसमें आप सभी से पूछा गया है चोल काल के दौरान युवराजों का को नियुक्त किया गया था। During the Chola period yuvraj were appointed to. आपके ऑप्शन है मंडलम, विषय, वैश्य, नायडू या फिर आहार। तो इसमें से चोल एम्पायर, जब चोला एडमिनिस्ट्रेशन या चोला पीरियड चल रहा था उस समय जो युवराज को नियुक्त किया गया था वो कौन थे? आपके मंडलम में, आपके विषय में या नाडु में या फिर आपके आहार में। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि युवराज को अपॉइंट किया गया था कहाँ पर, तो वो किया गया था आपके नाडु में, ठीक है। उर और नाडु आप लोगों ने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा हुआ होगा, ठीक है। अगर आप सभी ने चोला एडमिनिस्ट्रेशन ज़रूर करके चाहिए, आप सभी को मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ और बोल भी चुकी हूँ कि अगर आप हिस्ट्री का कर रहे हैं तो आर्ट और आर्किटेक्चर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एडमिनिस्ट्रेशन, इन सबों पे ज़्यादा असर आपके यहाँ पे क्वेश्चन स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, टॉपिक स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन इन्हीं टॉपिक से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो युवराज को अपॉइंट किया गया था आपके कहाँ पर, नाडु में। आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे कि उर और नाडु, ठीक है, ये क्या था, ठीक है। मैं आप सभी को ये बता दूं कि एक असेंबली थी, बट ये किसकी थी, क्या थी, वो आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि आप सभी ने अब तक चोला पीरियड अच्छे से पढ़ा हुआ होगा। और साथ ही साथ आप सभी मुझे कमेंट में टाइम पीरियड भी बताएंगे कि टाइम पीरियड भी क्या था। क्लियर हो गया? तो ये दोनों चीज़ें आप सभी को कमेंट करके बतानी है। आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने, जिसमें पूछा गया है संगम युग के दौरान सबसे धनी और सबसे भूस्वामी वर्ग थे। The richest and biggest land owning class during the Sangam age was. आपके ऑप्शन है विलास, नायकास, उलवार या ब्राह्मण। इनमें से कौन सबसे ज़्यादा रिच और सबसे ज़्यादा बिगेस्ट लैंड ओनिंग एरिया थी, क्लास थी संगम पीरियड के समय? और आप सभी को पता है कि आपके संगम पीरियड के समय पे क्या कौन से टॉपिक आप सभी पढ़ते हैं।
चेर, चोर और पांड्या, ठीक है, ये तीन टॉपिक हम इसके अंदर कवर अप करते हैं। अगर जिस भी स्टूडेंट ने sangam age को नहीं पढ़ा हुआ, इस टॉपिक को आप पढ़ना चाहते हो, ancient history की प्लेलिस्ट में चेकआउट कीजिए sangam age, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं sangam age बाय सिद्धि तिवारी, तो आपको ये मिल जाएगी वीडियो और आप इसमें डिटेल में पूरे अच्छी तरीके से एक ही वीडियो में इसको कम्प्लीटली समझ सकते हैं, ताकि आपको यहाँ से कुछ भी क्वेश्चन आएगा तो आप ईजिली से कर पाओगे। क्लियर हो गया। अगर हम बात करें संगम युग के दौरान सबसे ज़्यादा धनी और सबसे बड़े भू राजस्वी वर्ग जो थे वो थे आपके वेल्लार, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है और आप सभी को पता है ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए दिया वो बिल्कुल करेक्ट है। आप सभी को पता है कि वेलास किसको बोला जाता है, आपके किसानों को, आपके पीजेंट को बोला जाता है, ठीक है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब आपसे पूछा गया राजा राज द्वितीय द्वारा निर्मित दारासुरम मंदिर में इनमें से किस साहित्य की घटनाओं को इसके गृह गर्भगृह की दीवारों से लघु चित्रों के रूप में चित्रित किया गया है। आपके इंग्लिश में क्या मैं पढ़ दे रही हूँ आप सभी के लिए। In the Darasuram temple built by Raja Raj first. तो सबसे पहले क्वेश्चन तो यहीं से बनता है कि आपका जो ये मंदिर है, ये जो टेम्पल है दारासुरम मंदिर जो है, ये टेम्पल है, ये किसने बनाया था? तो याद रखना राजा राज सेकंड ने ये टेम्पल बनवाया था। एक क्वेश्चन ये भी बनता है, incident from which of the following literature are depicted in the form of miniature in the wall of its sanctum. तो आपके ऑप्शंस हैं कंब, रामायणम, महाभारतम, पेरिया पुराणम या फिर कंद आपुराणम। तो जल्दी से बताइए कि इसमें से राइट आंसर क्या होगा। बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा, ये क्वेश्चंस बहुत ही अलग तरीके का है, इवनली ये आपके मैनी एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं, तो इस तरीके की आपको तैयारियां होनी चाहिए क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जिससे हमें पता नहीं चलता कि हाँ हमने ये पढ़ा हुआ है या नहीं, ठीक है। अगर हम बात करेंगे राजा राजा द्वितीय द्वारा निर्मित दारासुरम मंदिर में इनमें से किस साहित्य की घटनाओं को इसके गर्भगृह की दीवारों के लघु चित्र के रूप में जो चित्रित किया था, कौन सी वो साहित्य है जिसमें ये सारी घटनाएं इसमें जो मेंशन की थी, तो वो था आपका पेरिया पुराणम, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer option number C. तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी बोला है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो आपका पेरिया पुराणम वो साहित्य है जिसके अंदर ये सारी की सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। अब बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की। तो मैं आप सभी को बता दूं राजा राजा द्वितीय का टाइम पीरियड आप सबको पता होना चाहिए, eleven fourteen six to eleven seventy two का टाइम पीरियड है, ठीक है। द्वारा निर्मित दारासुरम मंदिर मंदिर वास्तुकला में चोलों का एक और महत्वपूर्ण योगदान है। आप सभी को पता है कि मैंने आपको बताया साउथ इंडिया में सबसे ज़्यादा आपको टेम्पल्स ही देखने को मिलते हैं और पेरिया पुराणम की घटनाओं को लघुचित्रों के रूप में मंदिर की गर्भगृह की दीवार के आधार पर चित्रित किया गया था, ठीक है। तो आपको ये टाइम पीरियड भी पता होना चाहिए और साथ साथ ये भी आपको पता होना चाहिए कि दारासुरम मंदिर जो है वो आपके राजा राज सेकंड ने, फर्स्ट ने नहीं सेकंड ने बनवाया था।
ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है इनमें से कौन सा चोल प्रशासन की सबसे निचली इकाई थी? Which of the following was the lowest unit of the Chola administration? आपके ऑप्शन है मंडलम, नाडु, खुर्रम या फिर उर। तो आप लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से चोला एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ा होगा और ये चारों के चारों आपने बातें देखी होंगी। आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे मंडलम क्या था, नाडु क्या था, ठीक है, आपके खुर्रम क्या था और उर क्या था। तो ये नाडु है, ये हिंदी वाले स्टूडेंट आप लोग करेक्ट कर लेना, तमिलनाडु नहीं, ये नाडु है। और आपको वो साथ ही साथ कमेंट करके भी बताना है कि चारों एडमिनिस्ट्रेशन जो है हमें चोल के समय पर देखने को मिलती है, इसमें आप लोगों ने क्या-क्या किसके बारे में पढ़ा है। लेकिन अभी हम अपने क्वेश्चन की बात करें, सबसे लोवेस्ट यूनिट आपकी चोल एडमिनिस्ट्रेशन की पूछी है तो वो है आपकी खुर्रम, ठीक है। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो जिन्होंने भी इस क्वेश्चन आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर खुर्रम दिया वो बिल्कुल सही। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए रखा क्योंकि मैंने स्टूडेंट जो है इसका आंसर उर लगाकर आते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है, ठीक है। ये क्वेश्चन कहीं भी आएगा तो याद रखना आप सभी को इस क्वेश्चन का आंसर क्या लगाना है, खुर्रम लगाना है। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की। तो मैं आप सभी को बता दूं खुर्रम जो आपकी चोला एडमिनिस्ट्रेशन की सबसे लोवेस्ट यूनिट है। फिर अगर हम बात करते हैं कि आप सभी को पता है हम जब एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ते हैं तो ये भी डिवाइडेड होते हैं। तो ये किंगडम जो डिवाइड है वो किस में डिवाइड है आपका मंगल मंडलम में। तो जो आपके प्रोविंस हैं, जो आपके प्रांत हैं, उसको चोल एडमिनिस्ट्रेशन में मंडलम बोला जाता है। और आपका हर एक मंडल किसमें, आपके वलन नायडू में डिवाइडेड होते हैं, ठीक है, या फिर नाडु में। जो नाडु क्या होता है, जो वहाँ का डिस्ट्रिक्ट होता है। और खुर्रम आपका क्या होगा, ग्रुप ऑफ विलेजेस। क्लियर हो गया। ग्रुप ऑफ विलेजेस जो आपके बहुत सारे गांवों को मिला करके जो एक चीज़ बनती है, ये क्या है आपका खुर्रम। तो ये चोला एडमिनिस्ट्रेशन का एक बात याद रखिएगा, आप सभी ने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा हुआ है। वैसे हम अदर्स एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ते हैं तो उसमें सबसे लोवेस्ट यूनिट जो माना जाता है वो होता है ग्राम, ठीक है। सब में सेम ही चीज़ होती है बट आपको नाम सब में अलग-अलग देखने को मिलते हैं। वैसे हर जगह आपको जो ग्राम है सबसे छोटी यूनिट देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पर आपका खुर्रम है चोला एडमिनिस्ट्रेशन में। आप लोगों को इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। क्लियर हो गया। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। तो उर और नाडु आप लोगों को सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं आपके उर की, तो आपके ये उर एक असेंबली थी, लेकिन ये असेंबली किसकी होती थी, आपके नॉन ब्राह्मण्स की, ठीक है। नॉन ब्राह्मण्स कौन होते हैं, जो कि आपके होते हैं पीजेंट यानी कि किसान, उसे कहा जाता है उर। क्लियर हो गया। वहीं अगर मैं बात करूं आपकी नाडु की, तो नाडु क्या होता है ये सब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। एक चीज़ मैंने आप सभी को यहाँ बता दी, अब अगर आप लोगों ने चोला एडमिनिस्ट्रेशन बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है तो आप मुझे नाडु का मतलब यहाँ पे बताएंगे। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया चोल वंश का जो अंतिम शासक है विजयालय वंश, वो कौन था? Who was the last ruler of Vijayalaya line of the Chola dynasty? आपके ऑप्शन है वीरा राजेंद्र, राजा अधिराज, अधिराज राजेंद्र या फिर राजा राजा सेकंड। आप सभी को बताना है जो चोल वंश का अंतिम शासक था विजयालय वंश का, इसमें से कौन था? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, वीराजेंद्र, राजा अधिराज, अधिराजेंद्र या राजा राजा द्वितीय। अगर हम बात करते हैं कि चोल वंश का जो अंतिम शासक था विजयालय वंश का, वो कौन थे आपके अधिराजेंद्र। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपको ऑप्शन नंबर सी। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो राजेंद्र चोल के तीन उत्तराधिकारी अक्षम शासक थे और उनके तीसरे उत्तराधिकारी वीर राजेंद्र के पुत्र थे आपके अधिराजेंद्र, ठीक है, जो कि आपके नागरिक अशांति में मारे गए थे। चोल शासन की विजयालय रेखा उसकी मृत्यु के साथ ही समाप्त हो गई थी। चोल रूल जो विजयालय रूल कर रहा था उसकी मृत्यु हो गई, तो उसकी सारे टाइम चीज़ें, उसका जो रूल है वो सब कुछ खत्म हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो हमें नहीं पता चलती, तो हम आपको डिटेल में कुछ ऐसी चीज़ें पढ़नी है, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम में आप सभी जानते हो बेसिक्स तो पूछा ही जाता है, लेकिन थोड़ा डिटेल में भी पूछा जाता है, तो आप लोगों को कन्फ्यूजन बहुत ही ज़्यादा होती है। तो राइट आंसर आप सभी को समझ में आ गया, अधिराजेंद्र इसका राइट आंसर था। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर करते रहिएगा और कैसा स्कोर रहा, कितना आप लोगों का, ये सब मुझे कमेंट करके साथ साथ बताते जाइएगा। आगे बढ़ेंगे, तेरहवीं शताब्दी के अंतिम दशक में भारत के मार्को पोलो निम्नलिखित में से किसके पास गए थे? To which of the following Marco Polo went in the last decade in thirteen century of India? आपके ऑप्शन हैं चोल मंडलम के पास, पांड्या देश के पास, कोंगू के पास या फिर पलाय नायडू के साथ। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि जो मार्को पोलो है, ठीक है, मार्को पोलो इनमें से थर्टीन सेंचुरी में किसके समय पर यहाँ पर आए थे? चोल, पांड्या, कोंगू या फिर मलाय नाडु। तो अगर हम बात करेंगे तेरहवीं शताब्दी के अंतिम दशक में भारत के जो मार्को पोलो हैं इनमें से किसके पास गए थे, तो वो गए थे आपके पांड्या के पास, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer option number B है। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर बी दिया वो बिल्कुल करेक्ट है। आप लोगों को इस क्वेश्चन को जल्दी रीड करना है, जल्दी क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश करनी है। आप सभी को पता है कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन है, तो आप लोगों की स्पीड अच्छी खासी होनी चाहिए ताकि आप दो घंटे में अपने हंड्रेड क्वेश्चन जो है उसको कवर अप कर सके। तो इसीलिए इस तरीके की प्रैक्टिस आपको अभी से कर लेनी चाहिए। बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की। आप सभी जानते हैं जो मार्को पोलो है वो एक इटालियन ट्रैवलर है, ठीक है।
जो कि तेरहवीं शताब्दी में आपके Pandya साम्राज्य के काल में आए थे। और ये कहाँ पर उतरे थे? कायल में उतरे थे। और राजा राजकुमार के साथ लोगों के धन और वैभव से प्रभावित होकर उनके अस्तित्व में से सबसे अमीर राज्य के रूप में ये चिन्हित हुए थे। तो ये याद रखना, मार्को पोलो कौन है, ये भी आता है आपके एक इटालियन ट्रैवलर थे ये। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि आपको चेर किंगडम के यहाँ पे कुछ पार्ट्स हैं, आपको ये बताना है कि जिनके जो ऑप्शंस हैं इनमें से कौन आपके चेर किंगडम का हिस्सा है। आपके पहला है कोकाई, मुस्तारी, पुहार, सालियार या फिर टोंडी। जल्दी से कमेंट करके बताइए, हिंदी वाले स्टूडेंट आप लोग इसको कर लीजिए, इसमें हिंदी ट्रांसलेशन करना रह गया है, बट ऐसा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है, आप लोग इसको ईजिली से बता पाओगे। चेर किंगडम में इनमें से कौन सा इसका पार्ट है? कोरकाई, मुस्तरी, पोहार, सालिया, तोंडी। नीचे आपको ऑप्शंस दे रखे हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सा करेक्ट है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग आंसर बताए। तो जब तक आप सभी आंसर बता रहे हैं, बाकी के स्टूडेंट जिनको भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना है, चाहे आप Delhiuniversity के हो, एयू के हो, जेएनयू, BHU, तो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Channel मिल जाएगा, आप सभी उसको ज्वाइन कर सकते हो पीडीएफ के लिए। बाकी आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, कोई भी कंफ्यूजन हो एग्जाम से रिलेटेड, तो आप लोगों को दूसरा Telegram Channel है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी वहाँ पे भी, यहाँ पे तो प्रैक्टिस होती है चैनल पे, लेकिन Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे भी सब आपस में क्विज और अपनी सारे जितने भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहते हैं। इससे आप लोगों की प्रैक्टिस साथ ही साथ चलती रहेगी, तो उसके लिए Telegram Channel को ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा। तो अभी तक आप सभी ने अपना आंसर दे दिया होगा। तो अगर हम बात करें चेर किंगडम के जो पार्ट हैं, वो एक तो आपका है मुस्तरी और एक है आपका तोंडी, ये दो ही पार्ट आपके सिर्फ चेर किंगडम के हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का right answer option number B होगा। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि अगर हम बात करेंगे, आप सभी को पता है कोकारी जो है ये एक मेन पोर्ट है, लेकिन किसका? Pandya का, ठीक है। और मैंने आपसे चेर का पूछा था। पोहार भी अगर हम बात करेंगे तो ये रॉयल रेजिडेंट है और ये पोर्ट टाउन है आपके Chola एम्पायर का। मैंने आपसे चेर का पूछा था, ठीक है, इसीलिए अगर आपसे Pandya का पूछता तो कोकारी राइट आंसर होता, अगर आपसे Chola एम्पायर का पूछा था तो पोहार होता। तो आपको क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना है। मैं एक बार मैं आपको फिर से क्वेश्चन दिखा देती हूँ। चेर किंगडम का इसमें से कौन कौन से पार्ट है वो पूछा गया, तो क्वेश्चन में आपको पता होना चाहिए। एक तो मुस्तरी और एक है आपका टोंडी, जो कि आपके चेर किंगडम से इसका कनेक्शन है। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
इस क्वेश्चन में आप सभी से पूछा गया है कावेरी नदी के पाल कलनई का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? The Kallanai across river Kaveri was built by Rajendra Pratham, Karikal Chola, Rajaraja Chola या फिर इसमें से कोई भी नहीं। क्वेश्चन बहुत इजी है और बहुत बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये पूछा जा चुका है। इवनली आपके एंट्रेंस के अलावा भी ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आ चुका है, क्योंकि कावेरी अगर हम बात करेंगे जो रिवर है ये किसके द्वारा बनवाया गया था, तो इस आ, आप सभी जानते हैं ये करिकल जो राजा है चोल का, इन्होंने बनवाया था। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B है। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। बात करेंगे इसकी एक्सप्लेनेशन की। आप सभी देख सकते हो कि पहली शताब्दी में चोल वंश के राजा करिकालन द्वारा कावेरी नदी पर ग्रेट एनिकंट बांध या फिर कन्नई बांध बनवाया गया था। ठीक है, बांध आसमान पत्थरों से बनाया गया था और इसका जो 329 मीटर ये लंबा था और 20 मीटर ये चौड़ा था। इसका निर्माण डेल्टा क्षेत्र में पानी को सिंचाई करने के लिए मोड़ने से विचार किया गया था। तो मेनली आपको ये फर्स्ट पॉइंट याद रखना अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे बात करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसमें आप सभी से पूछा गया है नरसिंह वर्मन प्रथम ने किसकी उपाधि धारण की थी? Narasimha Varman first assume the title dash. आपके ऑप्शन है वतापी कोंडन, जैम कौंडन, कदराम कौंडन या इनमें से कोई भी नहीं। तो नरसिंह वर्मन प्रथम जो है इसने कौन सी उपाधि डाइट जो कौन सी टाइटल अडॉप्ट किया था, कौन सी उपाधि धारण की थी, तो वो उन्होंने की थी वतापी कौंडन। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer option number A है। ये बहुत ही इजी और सिंपल क्वेश्चन था, ऑलरेडी आप सभी को ये आता होगा और आशा करती हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर आप में से किसी ने भी गलत नहीं किया होगा। अगर हम इसकी एक्सप्लेनेशन की बात करेंगे तो नरसिंह वर्मन प्रथम जो है वो pallava राजाओं में सबसे प्रसिद्ध था, सबसे फेमस राजा था। उसने पुलिकेशी द्वितीय को हरा करके वतप्पी पर कब्जा करके चालुक्यों से बदला लिया था। इसी साहसिक कृत्यों ने महामाला और वतापी कोंडा की उपाधि ली थी। यहाँ पर क्वेश्चन में सिर्फ एक ही टाइटल की बात हुई है, लेकिन आपको ये दोनों टाइटल याद रखने हैं, महामाला और वतापी कोंडी। ये दो इन्होंने टाइटल, दो इन्होंने उपाधि को धारण किया था। किसने? नरसिंह वर्मन फर्स्ट ने। तो ये दोनों की दोनों ही टाइटल अडॉप्ट किया था। इसको आप लोग चाहे नोट डाउन कर लो, बाकी जिसको पता है आप बहुत अच्छी बात है, जिन्हें नहीं पता आप इसको कहीं नोट डाउन कर सकते हैं। बार बार माइंड में इसे रिवाइंड कीजिए ताकि आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से याद हो जाए। आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है आपका स्टेटमेंट वाइज है, जिसमें आपसे पूछा गया है महेंद्र वर्मन। ठीक है, महेंद्र वर्मन से रिलेटेड यहाँ पे जो राजा है इनसे रिलेटेड दो स्टेटमेंट आप सभी को दे रखा है और आपको बताना है कि कौन सी बात सही है कौन सी नहीं। उनके शासन में तमिल साहित्य फला फूला था और अपर और सांबर द्वारा लिखित तेवरम की लोकप्रियता में वृद्धि हुई थी। वह नाटक मत विलासा प्रहसन और एक अन्य नाटक भगवत उजक नामक नाटक के लेखक थे। आपके दो स्टेटमेंट दे रखे हैं। तमिल लिटरेचर उनके समय पर महेंद्र वर्मन के समय पर फ्लोरिश हुई थी। With the rise of the popularity of Tevaram written by Appar and Sambandar. याद रखना आपके एग्जाम में ये सिंगल पूछा जा सकता है कि तेवराम जो है किसके द्वारा लिखा गया था, अपार और संबंधार के द्वारा ये लिखा गया था। और ये ऑथर हैं किसके, ठीक है, इसी स्टेटमेंट में ही आपके बहुत क्वेश्चन बन रहे हैं। अगर मैं बात करूँ तो ये दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं। ऑप्शन सी आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लो या अच्छे से समझ लो और पढ़ लो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत अच्छा खासा बन रहा है। बुक्स एंड ऑथर्स भी यहाँ पे दे रखे हैं, इसको नोट डाउन कर लो और याद कर लो। क्लियर हो गया। महेंद्र वर्मन की जो नाटक है मत विलासा प्रहसन है, ठीक है, और दूसरा नाटक है भगवदुजक नामक नाटक है, वो इसके लेखक हैं। ये दोनों की दोनों याद कर लो, एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच दी फॉलोइंग। तो मैच दी फॉलोइंग के थ्रू भी आपसे चीज़ें पूछी जाती हैं। आपके एक तरफ है नंदी वर्मन, सारे राजा हैं, सेकंड नंदी वर्मन थर्ड, पर परमेश्वर वर्मन सेकंड या नरसिंह वर्मन फर्स्ट। किसके समय पर क्या चीज़ें हुई थी वो सब आपको बताना है। यहाँ पे हुआनजांग आपको पता है चाइनीज ट्रैवलर है, last ruler of Simhavishnu line of Pallava, trade contact with Siam and Malaya और कुटियाम एंड चाक्यार कोट। तो ये आपके ऑप्शंस दे रखे हैं। जल्दी से जल्दी आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर मुझे बताइए। बाकी मैं आपको थोड़ा सा टाइम दे देती हूँ ताकि आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर मुझे बता पाओ। बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी, कंफ्यूजन नहीं होना है आप सभी को, बहुत ध्यान से कीजिएगा। आपको मैं थोड़ा सा टाइम दे दे रही हूँ ताकि आप लोग इसको कर सकें, लेकिन जल्दी ही जल्दी तीस सेकंड में इसका आंसर आप सभी देने की कोशिश कीजिए। तो अभी तक आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। तो चलिए बात करते हैं इसकी आंसर की। अगर हम बात करेंगे आपकी इस मैच दी फॉलोइंग की, तो नंदी वर्मन द्वितीय, Kottiyam and Chakriyal Kottu, Nandi Varman third, trade contact था इनका सियाम और मालिया के साथ। देन है आपका परमेश वर्मन सेकंड, ये लास्ट रूलर थे सिमांशु लाइन ऑफ पल्लव के, और लास्ट है आपका नरसिंह वर्मन फर्स्ट। इन्हीं के समय पर आपको हुआनसांग देखने को मिलेंगे। तो अगर हम बात करेंगे इस मैच दी फॉलोइंग की, इस क्वेश्चन का right answer option number A है, जो कि राइट सीक्वेंस में दिया हुआ है। आप सभी को लगता है कि मैच दी फॉलोइंग है तो कहीं ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको ये ऊपर नीचे दिया हो, कभी-कभी आपके आंसर राइट होते हैं। इसीलिए आप सभी को क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। और आप कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये नहीं सोचना चाहिए कि कभी भी आपके सीरियल वाइज आंसर नहीं हो सकते, हो सकते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें भी आपको देखने को मिलेंगी, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना कि कभी नहीं इसका आंसर ये नहीं हो सकता तो आप कुछ और लगा देते हैं। ऐसी गलती आप लोग बिल्कुल भी मत कीजिएगा। क्लियर हो गया? तो इस क्वेश्चन का right answer option number A था। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
इसमें आप सभी से पूछा गया है गुफा मंदिर सबसे पहले तमिलनाडु में किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो केव टेम्पल जो है फर्स्ट टाइम तमिलनाडु में इंट्रोड्यूस किया गया था आपके चालुक्य, pallava, चेर या चोल। जल्दी से कमेंट करके बताइए, केव टेम्पल गुफा मंदिर की ये बात कर रहा है, फर्स्ट टाइम तमिलनाडु में इसकी शुरुआत किसके द्वारा हुई थी? तो वो हुई थी आपके pallava के द्वारा। इस क्वेश्चन का right answer option number B है, क्योंकि टेम्पल हमें हर समय हर एक टाइम पीरियड पे देखने को मिलती है, लेकिन इसने आपसे केव टेम्पल गुफा मंदिर की बात पूछी है, तो इसीलिए आपका राइट आंसर क्या है, pallava. अगर हम बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो आपका मंडगप्प पट गुफा मंदिर तमिलनाडु में विलुपुरम जिले में स्थित है और ये राज्य के सबसे पुराने गुफाओं में से एक है। pallava राजा महेंद्र वर्मन प्रथम राजा का नाम भी आपको पता होना चाहिए किसके द्वारा ये बनवाया गया था और किस समय बना था, तो ये भी आपको याद रखना है, इसको नोट डाउन कर लो। इन्हीं से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है, जो आपका ऐहोल शिलालेख है किस राजा के वीरता का ये वर्णन करता है? ऐहोल इंस्क्रिप्शन जो डिस्क्राइब करता है आपके किस राजा के बारे में, Raja Raj second, Rajendra first, Pulakeshin second या नरसिंह वर्मन। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इस आंसर को आप सभी जानते हैं, ऑलरेडी आप सभी ने इसको पढ़ा हुआ भी है। और मैं आप सभी को बता दूं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये ऑलरेडी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा जा चुका है, ठीक है। ऐहोल शिलालेख की बात करें तो ये आपकी पुलाकेशिन सेकंड की बात करता है। इस क्वेश्चन का right answer option number third है, तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की। ऐहोल शिलालेख जो है वो रवि कीर्ति द्वारा लिखा गया था, ये भी आपको वेरी इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। ऐहोल इंस्क्रिप्शन रवि कीर्ति के द्वारा लिखा गया था, तो उस समय आपके किसके कोर्ट पोएट थे ये, पुलाकेशिन सेकंड के, ठीक है। पुलाकेशिन सेकंड के शासनकाल के संदर्भ में जानकारी देता है और सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है ऐहोल शिलालेख, ये प्रदान करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे, ये शिलालेख आपकी संस्कृत भाषा में लिखी गई थी और हे, हेल कन्नड़ लिपि में लिखी गई थी। ये आपको पता होना चाहिए कि एक पोइट्री है जो कि संस्कृत लैंग्वेज में और हेल कन्नड़ स्क्रिप्ट में लिखी गई थी। ये भी आपसे ऐहोल इंस्क्रिप्शन से रिलेटेड पूछा जा सकता है। बात करेंगे आपकी इंस्क्रिप्शंस की। अगर आप लोगों ने इंस्क्रिप्शन अभी तक सारे नहीं पढ़े, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो ले चुकी हूँ, ऑलरेडी लेक्चर हम ले चुके हैं, तो जिन्होंने भी इंस्क्रिप्शन पे नहीं वीडियो देखी है आप लोग ancient history की प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हैं, नहीं तो इंस्क्रिप्शन की मैंने सिंगल प्लेलिस्ट बना रखी है, जाकर के सारे इंस्क्रिप्शन जरूर कीजिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में इंस्क्रिप्शन से रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेंगे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कंबा रामायणम और पेरिया पुराणम की जो महान साहित्य कृतियां हैं किसके काल में हुई थी?
ऑलरेडी मैं आपको ऊपर पढ़ा चुकी हूँ। तो जिन भी स्टूडेंट ने बहुत अच्छे तरीके से इस लेक्चर को देखा है, सुना है, सारे क्वेश्चन को सीरियसली अटेम्प्ट किया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर वो बिल्कुल करेक्ट देने वाले हैं। टू विच पीरियड तक great literary work of Kamba Ramayana और पेरिया पुराणम, आपके चालुक्य, विजयनगर एम्पायर, लेटर चोल या पांड्या। तो स्टूडेंट ये आप सभी का होमवर्क का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप सभी मुझे कमेंट करके बताने वाले हैं। और जिन्होंने भी सीरियसली इस वीडियो को बहुत सीरियसली किया है, क्वेश्चंस को बहुत सीरियसली पढ़ा है, तो वीडियो के एंड तक जो बने रहे वो ही इस क्वेश्चन का आंसर बता पाएंगे। आशा करती हूँ कि जो भी बहुत सीरियसली वीडियो देख रहे हैं वो इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल गलत नहीं करेगा। तो ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी मुझे कमेंट करके, नहीं तो Telegram Channel पे आप लोग पूछ सकते हैं। आज की क्लास में बस इतना ही। बाकी आपको कोई भी डाउट हो आपको मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी आप लोगों को कितना स्कोर रहा आज की वीडियो में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो आप किस पे चाहते हैं, आप लोगों को कोई डिमांड है, आप लोगों को किसी पे चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रात के साढ़े नौ बजे आपको चैनल पे हमेशा वीडियोस देखने को मिलेगी। तो स्टूडेंट आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.